हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू लर्णिंग स्किल और आज का हमार प्रोग्राम में एरिया केल्कुलेट करना सरकल का एरिया केल्कुलेट करना ठीग है तो चलिए हम अपनी प्रोग्राम की कोडिंग स्टार्ट करते हैं कि मैंने पहले से जो प्रोग्राम का बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो मैंने बना के रखा है इसमें कुछ नहीं है एडर फाइल है में फॉंसन का और उसकी वोड़ी है ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम कि एडिया केजा है को समाझ़ लेते हैं कैसे हैं करदे करने घ् misma मने यहांहाँ सरकल है ठीक है हमें इसका area calculate करना है तो area calculate करने के लिए circle का हमें दो चीच चाहिए एक तो area का radius यह हमारा midpoint है ठीक है यह half midpoint से जो होता है यह सब radius होता है ठीक है एक तो हमें radius चाहिए ठीक है सरकल का radius ठीक है अब हमें circle का area का formula पता होना ठीक है तो फॉर्मूला होता है पाई आर इसको आए ठीक है हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं पाई इंटू आर यह सरकल अफ एरिया का formula होता है ठीक है यह दो चीज तो आमें चाहिए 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 कुछ भी हो चाहिए इसके भीना प्रोग्राम बनी में सकता है ठीक है तो चलिए हम प्रोग्राम की कोडिंग स्टार्ट करते हैं तो हमें radius चाहिए तो उसके में एक function बना लेता हूं sorry variable बनाता हूं radius के लिए r लेट से मैं नाम का एक variable बनानी है जिसमें हम radius अभी हम users enter करवाएंगे radius को user center करें अब मैं एक area नाम का variable बनाता हूं जिसमें circle का area store हो तो area जो हमारा circle का है गाओ decimal में आएगा तो इसलिए हमें फ्लोट बनाना पड़ेगा या फिर डबल बनाना पड़ेगा ठीक है तो मैंने फ्लोट बना लिया इंडिया नाम का विडिया है तो हम एक रेडियस एंटर करवाने के लिए वजर को एक मेसेज देते हैं एंटर रेडियस ऑफ शरकर यह पड़कर और इसके यह मतद से हम एंटर करवाने के रेडियस परसेंटीती प्रिश्टी प्रिश्ट टिर्श्ट है अब हम हम एक फॉर्मुला लगाना पड़ेगा टीक है तो मैं एरिया के अंदर इसको स्टोर करना चाहता हूं तो एरिया का फॉर्मुला अठा है पाई इंटू और पाई तो लिखनी सकती तसलिह हमें यहाँ पाई की वैलु लिखनी पड़े तो पाई कि वैलुज होती है अब हमने प्रिंट भी कराना पड़ेगा पर्सेंट एफ एरिया हमारा फ्लोट में है तो हमें एफ लिखना पड़ेगा कुमा एरिया अब हम इसको एक बार सेव करके रन करते हैं कि यहां पर हम से पूछ रहा है रेडियस डाली है तो मैंने टेंट डाला देखें हमारा रेडियस आता है और हेरिया सर्कल का 3.314 बिल्कुल साही है कि 3.14 को अगर हम बिल्कुल साही है हमारा यह अगर हम 3.14 को 100 से मल्टिप्लाइ करें 100 क्यों कि यहां पर दो बार रेडियस इंट रेडियस होता है तो 10 एंटेंट होगा 3.14 को करेंगे तो 314 अंसर आएगा ठीक है इस प्रोग्राइम को करने का एक और तरीक आगर कर आ यहां पाई की वेल्ली को अठ आद झाए और यहां पर डाइक यह की वेल्ली डिफाइन कर दे तब काम होगा देखिए करके दिखाता हूं मैं आपको as defined किया मैंने let's say pi नाम का या पाई इसकी value मैं यहाप define कर जाता हूं 3.14 अब मैं यहाँ पे 3.14 की जगह यहाँ पाई भी ले सकता हूं ठीक है मैं इसको save करके रन करता हूं मैं ready डालता हूं 10 यह देखिए बिल्कुल सही अंसर आगा है 3.14 तो यह था simple program area of circle अगर आपको आमारे वीडियो पसंद है तो प्लीज इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने मत बूलिए सब्सक्राइब करने से आपको यह फायदा होगा कि हम मैं जब भी आपके लिए कोई नई प्रोग्राम की वीडियो अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मि जाएगे और आप उसे देख पाएंगे थैंक यू